Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. बच्चों, आज हम अपनी सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे और ट्वेल्थ क्लास के डबल फर्टिलाइजेशन वाले टॉपिक पे फोकस करेंगे। इससे पहले हमने बेटा पिछली क्लास में 2.23 जो हिस्सा है जिसमें इमैस्कुलेशन क्या होता है, बैगिंग टेक्निक क्या होता है और जो इंपॉर्टेंट मार्क पॉइंट्स हैं उन पे आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि अगर female parent unisexual flower produce कर रहा है तो सिर्फ बैगिंग करनी है, इमैस्कुलेशन की कोई भी ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। फीमेल फ्लावर्स बर्ड्स अगर बैग्ड हैं, फ्लावर के ओपन होने से पहले ही stigma become receptive, pollination carried out, ठीक है। तो बैगिंग की कब ज़रूरत पड़ेगी? सिर्फ यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स में। बाइसेक्सुअल है तो इमैस्कुलेशन भी और बैगिंग भी। कितने परसेंट शुगर सोल्यूशन हम यूज़ करते हैं? टेन परसेंट। उसके बाद ये आपको पूरा समझाया गया है कि कैसे फर्टिलाइजेशन तक आप पहुंचते हैं, कितने सेल स्टेज होती है पॉलन ग्रेन के अंदर, एक्साइन लेयर में जर्म पोर्स होते हैं, जनरेटिव वेजिटेटिव सेल के बारे में, लॉन्गिट्यूडनल क्रॉस सेक्शन में कहाँ पर सिनर्जिड है, एग एपरेटस क्या होता है, ये सब आप इससे जस्ट पहले वाली वीडियो में हमारे क्लास इलेवेंथ वाले सेक्शन में जाकर देख सकते हैं बायोलॉजी के अंदर फॉर neet एंड KVPY। तो बेटा ये हमारी पिछली क्लास का था outbreeding devices, pollen pistil interactions, types of pollinations, Vallisneria वगैरह की जो पॉलिनेशन होती है, ठीक है, पॉलिनेशन। आज हम बेटा इसी सीरीज़ को आगे कंटिन्यू करेंगे बच्चों, और ये जो इंपॉर्टेंट मार्क पॉइंट्स है प्लीज़ इनका ध्यान रखिएगा। And today we will discuss about double fertilization. After entering one of the synergids, जैसा आपने पिछले क्लास में पढ़ा है, पिछले वीडियो में आप देखेंगे कि जब एक सिनर्जिड सेल के पास एंट्री हो जाती है pollen tube की, the two male gametes into the cytoplasm of the synergid, तो सिनर्जिड के साइटोप्लाज्म में दो मेल गैमेट्स जो हैं वो रिलीज कर दिए जाते हैं। One of the male gamete जो है उसमें सिनर्जिड के साइटोप्लाज्म में से निकल कर आगे जाता है एग सेल की तरफ और दूसरा जाता है पोलर न्यूक्लियाई की तरफ। तो एक कहाँ जाता है बेटा? One of the male gamete moves towards egg cell. लेकिन इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात क्या है कि pollen tube कहाँ रिलीज करती है दोनों मेल गैमेट्स को? In the cytoplasm of synergid. जो एग सेल की तरफ जाता है वो तो कॉमन सी बात है कि जाइगोट बनाएगा, जो कि क्या होता है, एक डिप्लॉयड सेल होता है। द अदर मेल गैमेट, जो दूसरा मेल गैमेट होगा, move towards the two polar nuclei located in the central cell. जो सेंट्रल सेल में दो पोलर न्यूक्लियाई प्रेजेंट होते हैं, शुरू से ही आपने जो पिछली क्लास में भी देखा होगा, अगर मैं आपको एक बार डायग्राम दिखाना चाहूँ तो, कि ये जो सिनर्जिड्स हैं, एग अपरेटस हैं, और जो ये सेंट्रल सेल है, देखिए इसमें दो पोलर न्यूक्लियाइज आपको नज़र आ रहे होंगे। ये जो दोनों पोलर न्यूक्लियाइज हैं, इन्हीं की ये यहाँ पर हमसे बात कर रहा है कि the other male gamete move towards the two polar nuclei located in the central cell and fuses with them to produce a primary endosperm nucleus. कि जो दो दूसरे मेल गैमेट्स हैं, दो पोलर न्यूक्लियाई के साथ फ्यूज करते हैं और क्या बनाते हैं, प्राइमरी एंडोस्पर्म Nucleus PEN, जो कि ये कह रहे हैं, आप देख सकते हैं figure 2.13 A, number 1 figure, fertilized embryo sac showing zygote and primary endosperm nucleus. तो देखिए जाइगोट दिखाई दे रहा होगा आपको इस फिगर में बेटा, सिनर्जिड्स अपना काम करके हट जाएंगे और दूसरा नजर आएगा primary endosperm nucleus 3N, triploidy कैसी है इसकी 3N। तो ये बात हमें नज़र आ गई। As this involve the fusion of 3 haploid nucleus, दो न्यूक्लियस कहाँ पे बेटा, पोलर के और एक एग का, तो इसको हम बोलते हैं triple fusion. क्या बोलते हैं, triple fusion. Since two type of fusions, तो सबसे पहले तो हुई syngamy जो जाइगोट के साथ हुई, और एंडोस्पर्म वाले न्यूक्लियस में टू एन उसके पास था और एक एन पॉलन ग्रेन का भी गया, तो वो हो गया थ्री एन। तो इस फर्टिलाइजेशन को क्या कहते हैं, double fertilization. और ये यूनिक है किसके लिए, flowering plants में ही ये आपको दिखता है और कहीं नहीं दिखता। तो ये क्वेश्चन हो सकता है, is this phenomena unique और नॉट? तो yes, this phenomena is unique. The central cell after triple fusion, triple fusion के बाद जो सेंट्रल सेल है वो क्या बन गया बेटा, प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल, और उस सेल में न्यूक्लियस कैसा होगा, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस, और वो बाद में किस में कन्वर्ट होता है, एंडोस्पर्म में, जबकि जाइगोट तो एम्ब्रियो में जाएगा ही जाएगा। तो ये डबल फर्टिलाइजेशन के दौरान होने वाला हमारा इवेंट है। फिगर स्टेप नंबर 2.3 है ये हमारी एनसीईआरटी में, छोटी सी है तो हम इसमें थोड़ा सा और ऐड भी कर सकते हैं। जैसे आप ये डायग्राम भी यहाँ पर देख सकते हैं, stages in embryo development in dicot shown in reduced size as compare to A. छोटे साइज में थोड़ा दिखाया गया है, और कैसे दिखाया गया है कि पहले एक जाइगोट बनेगा, फिर उससे दो सेल्स बनेंगे एम्ब्रियो के, यानी एक दो में डिवाइड करेगा। जो बड़ा सेल ऊपर की तरफ जो है बड़ा सेल रह जाएगा, इसको कहेंगे suspensor cell, जिससे नीचे वाला एम्ब्रियोनिक सेल क्या हो रहा है, सस्पेंड है या लटका हुआ है।
उसके बाद ये suspensor cells हैं, बहुत सारे डिविजन्स करेंगे। जो सबसे ऊपर का suspensor cell रह जाएगा उसे कहेंगे टर्मिनल। बाकी देखिए सारे एस सेल्स हैं या suspensor cells हैं छोटे छोटे। और नीचे जो जाइगोटिक सेल था वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, एम्ब्रियो में। किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एम्ब्रियो में। एम्ब्रियो धीरे धीरे अपनी शेप, हार्ट शेप बना लेगा और suspensor cell के साथ अटैच्ड रहेगा। Suspensor cell आखिरी तक एज इट इज रहेगा, जबकि एम्ब्रियो जो है वो कन्वर्ट हो जाएगा शूट और रूट के हिस्सों में। रूट का हिस्सा रेडिकल और शूट के हिस्से को हम क्या कहेंगे, प्लूम्यूल। और cotyledon क्या होता है, जिससे न्यूट्रिशन मिलता है, ये दो होते हैं डाइकॉट में। तो stage in embryo development in dicot showing reduce size. तो और इसमें होता क्या है कि पहले जो डिविजन्स होती हैं, पहले चार सेल्स कुछ ऐसे ट्रांसवर्स डिवाइड करते हैं, उसके बाद हॉरिजॉन्टल डिविजन्स आती हैं, इसको ऐसे डिवाइड करती हैं, और ये कितने में कन्वर्ट हो जाता है, एट सेल्स में। कितने बेटा, एट सेल्स में। तो होपफुली आपको ये डबल फर्टिलाइजेशन समझ में आया होगा। Thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to our channel and keep supporting us.